हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हाईटेक कंप्यूटर ट्यूटोरियल के इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको बताऊंगा computer pedagogy से संबंधित 11 ऐसे प्रश्न जो हरियाणा टेट में या कंप्यूटर अनुदेशक एग्जाम में आ रखे हैं। तो इससे आपको ये कंसेप्ट मालूम चल जाएगा भाई computer pedagogy में कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि ये बहुत कंफ्यूज करने वाला टॉपिक है। मैं इसके 3 से 4 पार्ट डालूंगा। अगर आपको ये टॉपिक अच्छा प्रिपेयर करना है तो इस वीडियो को पूरा देखें और आगे आने वाले पार्ट्स को भी देखें। तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। किसी भी संकाय द्वारा शिक्षा को कारगर ढंग से प्रदान करने के लिए सूचना व सूचना व संचार प्रौद्योगिकी या तकनीकी की सहायता से अद्यतन शिक्षा यानी उत्तम शिक्षा पद्धति का प्रयोग किया जाना क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है शिक्षा शास्त्र, यानी pedagogy की एक नॉर्मल डेफिनेशन। ठीक है, pedagogy को हिंदी में बोलते हैं शिक्षा शास्त्र। तो ये आपको डेफिनेशन मालूम होना जरूरी है अगर आप pedagogy को पढ़ रहे हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 2, देखो इससे कंसेप्ट और क्लियर होगा आपको। आज के विद्यार्थियों को डिजिटल दुनिया में प्रभावी रूप से भाग लेने में सक्षम होने के लिए कौन सा कौशल सीखना चाहिए, कौन सी स्किल सीखनी चाहिए? तो कंप्यूटर इंटरेक्शंस पहला ऑप्शन, दूसरा कंप्यूटेशनल थिंकिंग, तीसरा कंप्यूटर साइंस और चौथा कंप्यूटर टीचिंग। अधिकतर यूजर या स्टूडेंट इसको सही करके आते हैं इन दोनों को, जो गलत है। ठीक है, हमको अगर एक सक्षम टीचर बनना है तो कंप्यूटेशनल थिंकिंग यानी कंप्यूटर की जो थिंकिंग, थिंकिंग तो नहीं करता वो, तो कंप्यूटेशनल टाइप का थिंकिंग, जैसे गणना करने की जो एक प्रभावी शक्ति होती है कंप्यूटर के अंदर, वैसी अपन के अंदर होनी चाहिए। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी। फिर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3, शिक्षा शास्त्र के सामान्य उद्देश्य व लक्ष्य कितने प्रकार के हैं? ठीक है, pedagogy के अंदर जो मोटो और जो टारगेट या लक्ष्य कह सकते हैं वो कितने प्रकार के हैं? तो पहला नॉलेज, दूसरा एप्लीकेशन, तीसरा एनालिसिस यानी ज्ञानवर्धक या प्रायोगिक, और फिर तीसरा वर्णा वर्णनात्मक। ठीक है, तो ये तीनों के तीनों इसमें होंगे, ये तीनों प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो अगला प्रश्न, ब्लूम टैक्सोनॉमी वर्गीकरण किस साइंटिस्ट से संबंधित है? देखो ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार रिपीट हो चुका है और ये शिक्षा शास्त्र के से संबंधित है, उनके सिद्धांतों से संबंधित है। तो उनमें एक साइंटिस्ट हुए थे, वो साइंटिस्ट थे डॉक्टर बेंजामिन ब्लूम। ठीक है, बेंजामिन ब्लूम। ठीक है, ये 1956 में इन्होंने एक कंसेप्ट क्लासिफिकेशन क्रिएट किया था जिसको ब्लूम टैक्सोनॉमी वर्गीकरण कहते हैं। ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, ज़्यादा डीप में नहीं आएंगे, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर देखो सूक्ष्म शिक्षण यानी माइक्रो टीचिंग कब प्रभावी होती है? सूक्ष्म शिक्षण यानी अपन कह सकते हैं जैसे कोई भी टीचर बनना चाहता है तो ये ऐसा नहीं है कि वो दिमाग में सोच लिया मैं क्लास में जाऊंगा, वो करूंगा, ये करूंगा तो मेरा जो टीचिंग है वो अच्छा जाएगा। टीचिंग करने के लिए आपको प्रैक्टिस करना ज़रूरी होता है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या होता है? ड्यूरिंग द टीचिंग प्रैक्टिस, यानी शिक्षण अभ्यास के द्वारा ही हम माइक्रो टीचिंग को और प्रभावी बना सकते हैं। ठीक है, माइक्रो टीचिंग को और प्रभावी बना सकते हैं। शिक्षण अभ्यास, ये ध्यान रखना, हिंदी में ऐसा भी आ सकता है, शिक्षण अभ्यास के द्वारा हम बार बार शिक्षण अभ्यास करके ही हम अपनी माइक्रो टीचिंग को और इफेक्टिव बना सकते हैं। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स, वह शिक्षण पद्धति जिसमें शिक्षार्थियों के भागीदारी शिक्षार्थियों की भागीदारी व सक, भागीदारी सक्रिय व उत्कृष्टम हो, यानी ऐसा कौन सा जो मेथड है जिसके अंदर एक टी शिक्षार्थी जो टीचर होते हैं उनका पार्टिसिपेशन एक्टिव रूप से होना चाहिए और उत्कृष्ट होना चाहिए, तो वो है प्रोजेक्ट मेथड। कौन सा है? Project method. फिर नेक्स्ट अपन चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा संज्ञानात्मक क्षमता का उच्चतम स्तर है? यानी हम जो संज्ञानात्मक जिसको कॉग्निटिव भी बोलते हैं, ठीक है, का उच्चतम स्तर कौन सा है? नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग, एनालाइजिंग और एवेल्युएटिंग। यानी जो हम कोई भी कंसेप्ट को समझाते हैं तो उसका समझाने का उच्चतम स्तर मतलब उसको अपन कैसे परखें कि वो सही हमने सिखा दिया है, तो वो लास्ट ऑप्शन होता है इवेल्युएटिंग, जिसमें हम कह सकते हैं मूल्यांकन या मूल्य निर्धारण, मूल्यांकन या मूल्य निर्धारण, ठीक है। उससे अपन को मालूम चलता है कि वास्तव में वो टीचिंग सही कई सही की गई है कि नहीं की गई है बच्चों को, कि उनसे अपन को फीडबैक मिलेगा या आउटपुट मिलेगा। क्वेश्चन नंबर एट, कक्षा में संचार आमतौर पर माना जाता है। जो कक्षा में जब हम पढ़ाते हैं तो वो टीचर के द्वारा आमतौर पर जो संचार होता है वो क्या हो, किस तरह का होना चाहिए? प्रभावी होना चाहिए, इफेक्टिव, संज्ञानात्मक, कॉग्निटिव होना चाहिए, भावात्मक, अफेक्टिव होना चाहिए या इमोशनल टाइप, फिर चुनिंदा या सेलेक्टिव टाइप का होना चाहिए। तो इसमें अधिकतर इसको संज्ञानात्मक को टिक करके आते हैं जो गलत है। इसका सबसे सही आंसर होगा इफेक्टिव यानी प्रभावी होना चाहिए। फिर नंबर नाइन क्वेश्चन, एक अच्छा शिक्षक कौन होता है? अच्छा शिक्षक कौन होता है? जो हमें उपयोगी जानकारी दे, provide useful information, explains concept and principle, यानी जो जो कंसेप्ट और प्रिंसिपल उनको अपन को अच्छी तरह एक्सप्लेन करे सिद्धांतों को, और इंस्पायर स्टूडेंट टू लर्न, ठीक है, तीसरा ऑप्शन ये है। और चौथा provide printed notes to learn. तो ये तीनों ही हो सकता है टीचिंग से जुड़े हुए हो, लेकिन इसका राइट आंसर ये होता है टीचर वही अच्छा होता है जो बच्चों को इंस्पायर करें, उनको प्रेरित करें आगे बढ़ने के लिए। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? इंस्पायर्स स्टूडेंट्स टू लर्न। फिर क्वेश्चन नंबर टेन, सीखने का सबसे उपयुक्त अर्थ क्या है? यानी अगर आप बच्चों को पढ़ा रहे हो, बच्चे आपसे पढ़ रहे हैं, तो उसका सही मायने में अर्थ क्या होता है? कौशल का अधिग्रहण पहला ऑप्शन, दूसरा व्यवहार में संशोधन, तीसरा व्यक्तिगत समायोजन, चौथा ज्ञान का समावेश। तो सही मायने में उसका होता है अर्थ व्यवहार में संशोधन, यानी हम उसके अंदर बिहेवियर डेवलपमेंट करते हैं कि डे बाय डे उसके अंदर एक अच्छा व्यक्तिगत या व्यक्तित्व बनाने की कोशिश करते हैं जो उसके व्यवहार में दिखने लगता है। ठीक है, राइट ऑप्शन का इसका क्या हो जाएगा? व्यवहार में संशोधन। ठीक है, फिर इस प्रश्न, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखो, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं pedagogy के अंदर जो कंप्यूटर की हिस्ट्री से संबंधित हो, जो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। जैसे वह एच टी एम एल एडिटर कौन सा था जो दो हज़ार तीन तक माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का भाग था, यानी एच टी एम एल एडिटर जैसे आप अगर कोडिंग जानते हो तो नोटपैड भी कर, नोटपैड भी, नोटपैड सॉफ्टवेयर पे भी कर सकते हैं। ठीक है, और अगर आपको प्री डिजाइन कोई टेम्पलेट है उनको आप एक सॉफ्टवेयर होता है फ्रंट पेज या आ, कह सकते हैं अपन एक होता है ड्रीम वीवर, उस पर भी कर सकते हैं जो मैक्रोमीडिया का होता है। तो एक सॉफ्टवेयर है फ्रंट पेज जो पहले माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का भाग था, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस जैसे वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट, अभी अपन वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट और एम एस एक्सेस सॉफ्टवेयर जो किस में मिलता है अपन को, M S Access, M S Office में मिलता है। तो वैसे ये फ्रंट पेज भी पहले एम एस ऑफिस का भाग था, ठीक है, दो हज़ार तीन तक। उसके बाद में इसको अलग कर दिया क्योंकि ये वेब डेवलपमेंट के लिए काम आता है, तो इसका अलग से सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड कर सकते हो फ्रंट पेज। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। तो इस तरह मैंने आपको ग्यारह ऐसे प्रश्न बताए जो pedagogy से संबंधित थे और आगे मैं आपको दो से तीन पार्ट के अंदर और बताने की कोशिश करूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.